बंदर और कुत्ते की लड़ाई। एक दिन अचानक से एक बंदर का बच्चा पेड़ से नीचे सीधा जाकर एक सोए हुए कुत्ते पर गिर पड़ा। वो कुत्ता भी गुस्से में जाग गया और जोर जोर से भौंकने लगा। नन्हा बंदर उस गुस्सैल कुत्ते को देख और भी ज्यादा डर गया। वो तो ये तक भूल गया कि उसे कितनी चोट लगी है। उस नन्हे बंदर की हालत देख कुत्ता शांत हो गया।
अरे डरो मत, वो तो तुम मेरे ऊपर ऐसे अचानक आके गिर पड़े इसलिए मैं भौंकने लगा।
ओ,
देखो तो तुम्हें काफी चोट भी लगी है, आओ मैं तुम्हारी चोट साफ कर दूं।
कुत्ता बड़े ही प्यार से उसकी चोट अपनी जीभ से साफ करने लगा। कुत्ते का व्यवहार देख नन्हा बंदर भी अब संभल चुका था। उसने कुत्ते को बताया कि उसके घर वाले बाहर कहीं गए हैं, वो अकेला ही पेड़ पर सो रहा था और नींद में नीचे गिर पड़ा। उसकी मासूम शक्ल देखकर कुत्ता मुस्कुराने लगा। आसपास कहीं पानी ना होने की वजह से वो उसे लेकर थोड़ी दूरी पर गया। वहां पर एक छोटी सी पानी की टंकी थी, बस वहां पर उसे पानी पिलाया और थोड़ी देर पानी के साथ मस्ती भी की। कुछ ही देर बाद बंदर के घर वाले वापस लौट आए, पर अपने बच्चे को वहां ना पाकर उसे ढूंढने लगे।
तुम अपने बच्चे को ढूंढ रहे हो ना? मैंने उसे कुत्ते के साथ देखा था वहां थोड़ा आगे। और
वो एक कुत्ते के साथ क्यों गया होगा भला? चलो चलकर देखते हैं। कौवे की पूरी बात सुने बिना ही वो लोग अपने बच्चे के पास निकल गए। जब वो लोग वहां पर पहुंचे तब उनकी आंखें आंसू से भर गई। वो नन्हा बंदर पानी की टंकी में डूबकर मर चुका था। बड़े ही दुख के साथ उसे बाहर निकाला गया। उसकी इस हालत का जिम्मेदार उन्होंने उस कुत्ते को ठहराया। उन्होंने चारों ओर उस कुत्ते को ढूंढा पर वो कहीं नहीं मिला। अब वो पूरी तरह से बदले की आग में जल रहे थे। अपने गुस्से में वो इतने अंधे हो चुके थे कि उन्हें कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। हमारे बच्चे की मौत का बदला अब उनके बच्चों की जिंदगियों से लिया जाएगा। जब तक वो दोषी कुत्ता हमारे सामने नहीं आता तब तक हम उनके पिल्लों को मारते रहेंगे। बस फिर क्या था, उन लोगों ने एक एक करके कुत्तों के पिल्लों को पकड़ना शुरू कर दिया और उन्हें पेड़ की ऊंची टहनियों पे ले जाकर तब तक नीचे फेंकते रहे जब तक कि वो मर नहीं जाते। बेचारे पिल्ले, उन्हें तो समझ में ही नहीं आ रहे थे कि उन्हें किस गलती की सजा मिल रही है। अब बड़े कुत्ते भी गुस्से में तिलमिला उठे। अब कुत्ते और बंदरों के बीच जंग छिड़ गई। आसपास के जानवर भी ये सब देख हैरान हो चुके थे। उन सब ने इन्हें समझाने की बड़ी कोशिश की, पर वो किसी की भी बात मानने को तैयार नहीं थे। कुछ दिन ऐसे ही बीते कि तभी वो कौवा वहां वापस आ पहुंचा और पूरी बात उसके समझते देर न लगी। उसने तुरंत बंदरों से बात करने की ठान ली।
ये सब आप लोगों ने क्या लगा कर रखा है? मैं उस दिन भी तुमसे बात करके वहां से चला गया था। अगर मैं यहाँ होता तो ये सब नहीं होने देता।
तुम ही ने तो बताया था कि हमारा बच्चा उस कुत्ते के साथ गया था। देखो उसने उसके साथ क्या कर डाला और खुद अभी मुंह छुपाए बैठा है।
ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है जो तुम समझ रहे हो, बल्कि उस कुत्ते ने तो उस बच्चे का काफी ध्यान रखा था। और रही बात उस कुत्ते की, तो उस दिन एक कुत्ते पकड़ने वाली गाड़ी आकर अपने साथ ले गई, इसलिए वो यहाँ नहीं है। और हाँ, तब तक तुम्हारा बच्चा एकदम सुरक्षित था।
बंदरों को कौवे की बात सुन हैरानी हो जाती है। उन्हें समझ में आ जाता है कि शायद पानी के साथ खेलने की जिज्ञासा ने उनके बच्चे की जान ली थी। उन्हें ये सब सोचकर खुद पर शर्म आने लगती है। अब तो उनके पास सिवाय पछतावे के कुछ भी नहीं बचा था। अपने बदले की आग में उन्होंने बड़े ही दुष्कर्म किए थे, इसलिए वो बिना किसी को कुछ कहे वो इलाका और वो गांव छोड़कर वहां से हमेशा के लिए चले जाते हैं। तो इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है, बदले की भावना में किए जाने वाले कर्मों से सिवाय पछतावे के और कुछ नहीं हासिल होता। ऐसी ही मजेदार कहानियां सुनने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए।